क्या दोस्तों आपके इंस्टाग्राम अकाउंट से भी रील्स का ऑप्शन गायब हो गया है? तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहो, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ट्रिक बताने वाला हूं, जिन ट्रिक का यूज करके आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर 100% रील्स का ऑप्शन ला सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं मनदीप शर्मा आरटेक में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों यदि आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कोई ऐसी एक्टिविटी कर देते हैं जो इंस्टाग्राम की गाइडलाइंस के खिलाफ है, तो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर से रील्स का ऑप्शन गायब कर देता है इंस्टाग्राम, या फिर कोई और सा ऑप्शन गायब कर देता है। अब यदि आपके साथ ऐसा हो चुका है, आपके इंस्टाग्राम अकाउंट से रील्स का ऑप्शन गायब हो चुका है और आपने काफ़ी सारी ट्रिक का यूज़ कर लिया है, लेकिन फिर भी वो रील्स का ऑप्शन आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर नहीं आया है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहो। जिन ट्रिक के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, उन ट्रिक से आप अपने इंस्टाग्राम पर रील्स का ऑप्शन वापस ला सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट से भी रील्स का ऑप्शन गायब हो चुका था और मैंने इन ट्रिक का यूज़ किया और मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस आ चुका है, तो इसीलिए मैं आपको इन ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों कैसे आपको उन ट्रिक का यूज़ करना है, कैसे अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस लाना है, ये सब जानेंगे मोबाइल की स्क्रीन पर जा करके। लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दो, क्योंकि इस तरह की वीडियो इस चैनल पर आती रहती है। तो दोस्तों यदि आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर से भी रील्स का ऑप्शन गायब हो चुका है तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर सर्च करना है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद यहाँ पर इंस्टाग्राम पर आपको क्लिक करना है। इंस्टाग्राम पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखना है कि भाई आपका इंस्टाग्राम अकाउंट अपडेट है या फिर अपडेट नहीं है। तो यदि अपडेट है तो ठीक है, अपडेट नहीं है तो अभी आपको अपडेट नहीं करना है। आपको अपडेट करने से पहले क्या करना है, उससे पहले आपको जाना है वापस बैक जाना है और आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम अकाउंट को ओपन करने के बाद अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉग आउट यहाँ से कर देना है। इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉग आउट करने के बाद यहाँ पर ये देखिए आपको कुछ देर इंस्टाग्राम के ऐप पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर ये देखिए आई बटन या फिर इन्फो का ऑप्शन आपके सामने ऊपर आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर डाटा यूजेस का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके यहाँ पर क्लियर कैचे और क्लियर डाटा आपको कर देना है। ये सब करने के बाद अब आपको बैक जाना है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद इंस्टाग्राम सर्च करना है और इंस्टाग्राम ऐप को आपको अपडेट कर लेना है।
अपडेट करने के बाद इसको करना है ओपन और अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को इसमें फिर से आपको लॉगिन करना है। और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देखना है कि भाई आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आया या फिर नहीं आया। काफ़ी लोगों का इस ट्रिक का यूज़ करके ही इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि मेरा जो है वो इसी ट्रिक का यूज़ करके रील्स का ऑप्शन वापस आ गया था। मुझे दूसरी ट्रिक का यूज़ करना नहीं पड़ा था, इसी ट्रिक से मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आ गया था। अब दोस्तों यदि इस ट्रिक का यूज़ करके आपके इंस्टाग्राम पर रील्स का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको क्या करना है, आपको ये देखिए अपने होम पेज पर आकर इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। यानी यहाँ पर आपको नीचे ये जो ऑप्शन है ना, जहाँ पर रील्स का ऑप्शन आता है, यहाँ पर जो है ये भी आना चाहिए कि भाई आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर, आपके पेज पर रील्स का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो उसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। ये देखिए जैसे मैंने यहाँ पर ले लिया है, तो मेरा तो यहाँ पर रील्स का ऑप्शन आ रहा है, आपका नहीं आ रहा होगा तो आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको ऊपर ये देखिए, पहले तो यहाँ पर ये देखिए नीचे प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ऊपर आपको तीन डंडों का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तीन डंडों के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको हेल्प का ऑप्शन दिखाई देगा, हेल्प के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ऊपर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी प्रॉब्लम लिखनी है कि भाई आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर क्या हो रहा है। तो आपको यहाँ पर क्लियर लिख देना है कि भाई मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो प्लीज़ इसका कोई सॉल्यूशन बताएं या फिर इसका सॉल्यूशन कर दें, यानी मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस ला दें। यहाँ पर लिख देना है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, टाइप कर देता हूँ। यदि आप भी ऐसा ही लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, कॉपी करके आप पेस्ट कर सकते हैं, ये इसमें भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये सब लिखने के बाद अब यहाँ पर आपने जो स्क्रीनशॉट लिया था वो स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद, ये सब करने के बाद, आपको लिखने के बाद, स्क्रीनशॉट अपलोड करने के बाद नीचे सेंड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, या तो आपके पास एक या दो घंटे बाद रिप्लाई आ जाएगा, नहीं तो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस आ जाएगा जब आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को लॉग आउट करके फिर से लॉगिन करेंगे। यानी दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे ही आप रिपोर्ट सेंड करेंगे तो आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के एक या दो घंटे बाद आपको फिर से अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉगिन करके देखना है कि भाई आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आया या फिर नहीं आया।
आ गया तो ठीक, नहीं तो आपको फिर से लॉग आउट कर देना है और 24 घंटे बाद आपको फिर से लॉगिन करके देखना है, आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस आ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपके इंस्टाग्राम अकाउंट से भी रील्स का ऑप्शन गायब हो चुका है तो इन ट्रिक का यूज़ कीजिए, आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन वापस आ जाएगा। मेरा भी आ चुका है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं इस वीडियो को यहीं पर खत्म करके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर रील्स का ऑप्शन आया या फिर नहीं आया। नहीं तो दोस्तों दो ट्रिक और हैं, उनके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा।